आज हम बात करने वाले हैं वैशाख पूर्णिमा की, और ये दिन इतना पवित्र है, इतना महत्वपूर्ण है कि इसी दिन का चुनाव किया था भगवान बुद्ध ने अपने अवतरण के लिए, इसलिए कहीं-कहीं पर इसको बुद्ध पूर्णिमा भी कहा जाता है। वैशाख पूर्णिमा का जो अपना महत्व है सो तो है ही, लेकिन वैशाख पूर्णिमा पर आप छोटे-छोटे उपाय करके अपनी कुंडली के बिगड़े हुए खराब चंद्रमा को बेहतर कर सकते हैं। क्या तरीका होगा, क्या मामला होगा, इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। बात करेंगे कि वैशाख पूर्णिमा का महत्व क्या है, इतनी महत्वपूर्ण पूर्णिमा ये क्यों है, वैशाख पूर्णिमा पर किस तरह के उपाय किए जाएंगे और कौन से ऐसे उपाय किए जाएंगे जिससे चंद्रमा की समस्याएं दूर हो जाएंगी। वैसे तो देखिए, हर पूर्णिमा का अपने आप में महत्व होता है, हर पूर्णिमा अपने आप में बड़ी कीमती होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि पूर्णिमा के दिन चंद्रमा और सूर्य की स्थितियां विशेष हो जाती हैं। लेकिन इसमें भी वैशाख पूर्णिमा का विशेष महत्व क्या है? पूर्णिमा की जो तिथि है ये पूर्णत्व की तिथि मानी जाती है। पूर्णत्व माने संपूर्ण होना, कंप्लीट होना। चंद्रमा इस दिन संपूर्ण होता है, कंप्लीट होता है, इसीलिए इसको पूर्णिमा कहते हैं। इस तिथि को चंद्रमा संपूर्ण होता है, सूर्य और चंद्रमा समसप्तक होते हैं, एक दूसरे से सातवें खाने में बैठे होते हैं। इस तिथि पर जल में और वातावरण में विशेष ऊर्जा आ जाती है। ऐसा माना जाता है कि पूर्णिमा के दिन जो पानी है, जो जल है, वो विशेष शक्तिशाली हो जाता है, विशेष ताकतवर हो जाता है। इसीलिए आप देखिए कि पूर्णिमा के दिन हमारे यहाँ परंपरा है कि पवित्र नदियों में स्नान किया जाए। उसका कारण यह है कि जल से संबंधित, पानी से संबंधित जो फायदे हैं वो आपको हो सके। वैशाख पूर्णिमा का जो दिन है ये चंद्रमा की शक्ति से संपन्न होता है। वैशाख पूर्णिमा पर चंद्रमा विशेष ताकतवर हो जाता है। इस दिन को दैवीयता का दिन माना जाता है, इस दिन को डिवाइन दिन मानते हैं, इस दिन को ईश्वर का दिन मानते हैं। इसी दिन भगवान बुद्ध का जन्म भी हुआ था, इसलिए बुद्ध भगवान के जो मतावलंबी हैं वो इस दिन को बुद्ध पूर्णिमा भी कहते हैं, क्योंकि इस दिन भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था। इस दिन यानी वैशाख पूर्णिमा पर ध्यान करना, दान करना और स्नान करना विशेष लाभकारी होता है। अब चूंकि लॉकडाउन का चक्कर है तो दान थोड़ा मुश्किल है, लेकिन ये ज़रूर है कि इस दिन आप अपने घर में स्नान कर सकते हैं, ध्यान कर सकते हैं, दान का संकल्प ले सकते हैं, प्रभु से प्रार्थना कर सकते हैं। उसका फायदा आपको निश्चित रूप से होगा।
वैशाख पूर्णिमा के दिन छोटे-छोटे उपायों से चंद्रमा की समस्याओं को दूर किया जा सकता है। जब आप वैशाख पूर्णिमा पर उपाय करेंगे, जब आप वैशाख पूर्णिमा पर प्रार्थना करेंगे, जब आप उपासना करेंगे तो चंद्रमा की समस्याओं को दूर किया जा सकेगा, क्योंकि चंद्रमा की जो ताकत है वो जल के अंदर, पानी के अंदर, वातावरण के अंदर आ जाती है। इसीलिए वैशाख पूर्णिमा पर जब आप छोटे-छोटे उपाय करेंगे तो चंद्रमा की तमाम समस्याएं दूर हो जाएंगी। चंद्रमा से संबंधित समस्याएं दूर हो जाएंगी, ये बात तो ठीक है, लेकिन ये भी समझ लेते हैं कि चंद्रमा से संबंधित समस्याएं आखिर हैं क्या, कौन सी समस्याएं चंद्रमा से संबंध रखती हैं। देखिए, व्यक्ति को सांस लेने की यानी ब्रीदिंग की और कोल्ड कफ की शीतजन्य रोगों की समस्या हो जाती है। ब्रीदिंग प्रॉब्लम और कोल्ड कफ की समस्या हो जाती है व्यक्ति को अगर चंद्रमा कुंडली में गड़बड़ है तो। चंद्रमा अगर गड़बड़ है कुंडली में तो आपका जो मन है वो हमेशा बिना कारण के परेशान रहेगा, हमेशा बिना वजह के तनाव में रहेगा अगर चंद्रमा आपका गड़बड़ है तो। चंद्रमा अगर गड़बड़ है तो व्यक्ति को स्त्री पक्ष से, महिलाओं से या किसी महिला को लेकर के जीवन में कष्ट रहेगा, इसकी संभावना भी बनती है। हार्मोन्स की समस्या, हालांकि हार्मोन्स के लिए बुध जिम्मेदार है, लेकिन चंद्रमा भी कभी-कभी हार्मोन्स की समस्या और अवसाद की समस्या यानी डिप्रेशन की प्रॉब्लम देता है। अगर चंद्रमा बिगड़ा हुआ है तो हार्मोन की प्रॉब्लम और डिप्रेशन की प्रॉब्लम भी हो जाती है। कभी-कभी नींद न आने की समस्या भी होती है और जिनका चंद्रमा गड़बड़ होता है आप देखेंगे कि वो बार-बार नींद में चौंक करके एकदम सडनली अचानक से उठ जाते हैं। और अगर चंद्रमा कुंडली में गड़बड़ है तो व्यक्ति को माता का सुख नहीं मिलता, यानी या तो उसकी माता रहती नहीं या अगर माता है तो व्यक्ति के संबंध अपनी माता के साथ अच्छे नहीं रहते, क्योंकि ज्योतिष में चंद्रमा का मतलब माता होता है और अगर आपका चंद्रमा गड़बड़ होगा तो या तो आपकी मां रहेंगी नहीं, और अगर आपकी मां रहेंगी तो आपके संबंध आपकी माता के साथ अच्छे नहीं होंगे।